आदिपुरुष फिल्म आने के बाद जिस तरह से उस फिल्म की फजीहत हुई, शायद उसके निर्देशक और उस फिल्म में प्रभु श्री राम का किरदार निभा रहे साउथ के सुपरस्टार प्रभास ने सपने में भी नहीं सोचा होगा। आदिपुरुष में दिखाए गए प्रभास के लुक और एक्टिंग लोगों को बिल्कुल भी रास नहीं आई थी और यही कारण था कि आदिपुरुष फिल्म बुरी तरह फ्लॉप हो गई। लेकिन अब प्रभास के फैंस के लिए एक खुशी की खबर सामने आई है। नमस्कार, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं KIA NEWS का फ्राइडे स्पेशल प्रोग्राम सिनेमा की बात। साउथ सुपरस्टार प्रभास की अपकमिंग फिल्म प्रोजेक्ट के के टाइटल से पर्दा उठ गया है। अमेरिका में चल रहे सैन डिएगो कॉमिक कॉन में काफ़ी धूमधाम के बीच इसके आधिकारिक टाइटल की घोषणा की गई। इस फिल्म का ऑफिशियल नाम kalki 2898 ad है। साथ ही टीजर जारी कर प्रोजेक्ट के की बहुप्रतीक्षित झलक भी दिखाई गई। शुक्रवार सुबह टीजर को भारत में भी रिलीज कर दिया गया है। कॉमिक कॉन में प्रभास, kamal hasan और डायरेक्टर nag ashwin की मौजूदगी में फिल्म के टाइटल और टीजर से पर्दा उठाया गया। सैन डिएगो कॉमिक कॉन में this is project K first glimpse of India's mytho sci-fi epic title से इसका टीजर जारी किया गया। ये एक बहुभाषी साइंस फाई फिल्म है जो कि nag ashwin के द्वारा निर्देशित की गई है और वैजयंती मूवीज द्वारा इसको निर्माण किया गया है। टीजर में कहा गया है कि जब दुनिया पर अंधेरा छा जाता है तो एक हीरो उभरता है। kalki 2898 ad की झलक भविष्य की एक युद्धग्रस्त दुनिया को दिखाती है जहां लोगों पर अंधेरे बलों और टेक्नोलॉजी का शासन होता है और उत्पीड़क द्वारा उनके साथ हिंसक और क्रूर व्यवहार किया जाता है। टीजर वीडियो में कुछ पंक्तियां भी देखने को मिलती हैं जिसमें लिखा है, जब दुनिया पर अंधकार छा जाएगा तो एक ताकत पैदा होगी, अंत अब शुरू होता है। टीजर में Deepika का किरदार किसी सेना में एक सिपाही के रूप में है जो भावनात्मक उथल-पुथल में फंसी हुई लगती हैं, जबकि प्रभास का किरदार एक बहादुर योद्धा के रूप में दिखाई देता है जो अपनी दुनिया को बचाने के लिए मौके पर पहुंचता है। टीजर में amitabh bachchan का किरदार पट्टियों में लिपटे एक प्रखर योद्धा के रूप में दिखाई दे रहा है। एक स्थान पर एक पात्र पूछता है, प्रोजेक्ट के क्या है? फिर इस फिल्म के नाम kalki 2898 ad की घोषणा होती है। फिल्म 12 जनवरी 2024 को भारत और दुनिया भर में तेलुगु, हिंदी, मलयालम, कन्नड़ और अंग्रेजी भाषा में रिलीज होगी। टीजर देखने के बाद फैंस का उत्साह काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया है। वहीं वर्ष 2024 की सबसे बड़ी रिलीज में से kalki 2898 ad को भी माना जा रहा है और क्रिटिक्स को भी काफ़ी उम्मीदें हैं। फिलहाल इस फिल्म के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।